हेलो गाइस कैसे हो आप सब? वेलकम और welcome back to my channel. Hope you all are doing great. तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ summer sweat proof long lasting makeup. और इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए देख लेते हैं। वैसे इस लुक को मैंने बहुत ही इंस्टेंट क्रिएट किया है। मैं एक आइस क्यूब ले रही हूँ और एक कॉटन का कपड़ा है, उसमें आइस क्यूब को डालकर और अपने फेस पे पैट पैट कर रही हूँ। इस प्रोसेस को मैं एक से दो मिनट तक करती हूँ। इसको करने के क्या फ़ायदे होते हैं ना कि अगर आपके फेस पे कोई इन्फ्लेमेशन है या फिर पफिनेस की प्रॉब्लम है तो वो रिड्यूस होती है। और साथ ही साथ आइस को इस तरीके से पैट पैट करने से होता क्या है ना कि आपको स्वेट कम आती है। तो समर में तो हमें यही चाहिए होता है ना। और मुझे करने में इतना मज़ा आ रहा था ना कि मैं क्या ही बताऊँ। कर लेने के बाद ना मैं इसको ना अच्छे से ड्राई होने दे रही हूँ और ड्राई होने के बाद मैंने एक अच्छा सा मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया जिसको कि मैं रिकॉर्ड करना भूल गई। और फिर मैं यूज़ कर रही हूँ सनस्क्रीन। सनस्क्रीन तो ओ माय गॉड मैं क्या बोलूँ, समर हो विंटर हो गाइस, आप घर में हो घर के बाहर जा रहे हो, जहाँ भी हो, बस सनस्क्रीन को लगाओ। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है स्किन केयर का। इसको आप कभी भी स्किप नहीं करो। अपने स्किन टाइप के अकॉर्डिंग आप सनस्क्रीन लगाओ। फिर मैं यूज़ कर रही हूँ ये मार्स का इलुमिनाटी बेस। इतना अच्छा डुई बेस क्रिएट करता है ना, और आजकल मेकअप में ये बहुत ही ट्रेंड में है, चाहे विंटर हो समर हो, डुई ग्लोई बेस बहुत ही अच्छा लगता है। तो ग्लो आप देख सकते हो मेरे फेस पे, मैं क्या ही बताऊँ, मुझे तो अपना बेस बहुत ही अच्छा लग रहा था, मैं दिखा भी रही हूँ यहाँ पर। उसके बाद मैंने यूज़ किया ये मार्स का हाइड्रा ग्लो प्राइमर है ये। और ओ माय गॉड मैं तारीफ़ नहीं कर रही हूँ और मतलब मैं क्या बोलूँ, मैं ऐसा नहीं कि मैं कोई भी प्रोडक्ट मैंने उठा लिया, मैं अपने फेवरेट प्रोडक्ट से ही आज मेकअप कर रही हूँ। ये इतनी अच्छी हाइड्रेशन प्रोवाइड करता है ना, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो बहुत ही अच्छा सा मुझे अपना बेस ना बहुत ही अच्छा लग रहा था, ग्लोई डुई सा। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये लॉरियल का है ये कंसीलर। तो कभी मैं समर में क्या करती हूँ कि बीबी क्रीम लगा लेती हूँ, कभी कंसीलर लगाती हूँ, मैं फाउंडेशन नहीं लगाती हूँ। और समर में आपको ना कम लेयर अप भी कम करना चाहिए फेस पे। आप जितना कम लेयर रखोगे आपका मेकअप अच्छा रहेगा, आपका स्किन अच्छा रहेगा। तो इसको मैं काफ़ी अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ डाइविंग मोशन में। ब्लेंडिंग पे आप हमेशा ध्यान दिया करो। और ब्लेंड कर लेने के बाद आप मेरा फेस देख सकते हो। उसके बाद मैंने लिया है मेकअप रिवोल्यूशन का ये लिक्विड ब्लश है। और देखा ना आपने मैंने कितना टीनी टाइनी सा अमाउंट लिया है, इतना प्यारा सा ब्लश है। I think you got me blushing shade है ये, बहुत ही अच्छा कलर लगता है। और इस तरह से आप मेकअप को ना लॉन्ग लास्टिंग बना सकते हो। लिक्विड ब्लश लगा लो और लिक्विड ब्लश लगाने के बाद आप उसके ऊपर पहले अपने फेस को सेट कर लो लिक्विड ब्लश लगाकर, एंड then powder लगाओ, पाउडर ब्लश लगाओ तो आपका ब्लश जो है ना लॉन्ग लास्ट करता है। तो ये आप ये हमेशा ये ट्रिक यूज़ किया करो। तो मैंने लिक्विड ब्लश लगाया एंड फिर के ब्यूटी का ये लूज़ पाउडर लिया है और इसको सबसे पहले मैं अपने आइज़ के पास लगा रही हूँ, क्योंकि आइज़ के पास हमारा ना लाइन्स एंड रिंकल्स होने की वजह से क्रीज जल्दी हो जाता है, तो आपको आइज़ जल्दी सेट कर लेना चाहिए। और फिर मैं इसी पाउडर से अपने पूरे फेस को सेट कर रही हूँ। और आईब्रोज़ के लिए मैंने लिया है ये वेट एंड वाइल्ड का अल्टीमेट ब्रो किट। आपके पास जो कोई सा भी जो भी आप जिससे भी आप अपने आईब्रोज़ को करते हो, आप अपने आईब्रोज़ को फील कर लो, अच्छा सा एक शेप एंड स्ट्रक्चर प्रोवाइड कर लो।
एंड then मैं लैक्मे का एक पैलेट मैंने लिया है और उसमें से मैंने एक लाइट पिंक सा शेड लिया है और उसको अपने क्रीज पे बिल्ड कर रही हूँ। आप चाहो तो इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हो, कोई भी क्रीज नहीं अप्लाई करो, ट्रांजिशन शेड नहीं यूज़ करो, या फिर इसके जगह पे कोई ब्राउन शेड यूज कर सकते हो, अपना कॉन्टोर शेड यूज़ कर सकते हो। तो आपको जैसा भी पसंद आता है आप कर लो। और उसके बाद मैंने ये ब्राउन शेड लिया है और उसको मैं एज ए लाइनर क्रिएट कर रही हूँ, क्योंकि देखो समर में क्या होता है ना कि आप कितना भी काजल लगा लो, काजल लगा लो तो थोड़ी देर तक तो ठीक रहता है, बट चाहते हो कि लॉन्ग लास्ट करे तो थोड़ा काजल भी स्मच कर जाता है। तो मैंने क्या किया कि एक आ, मतलब उसी सेट उसी पैलेट से ना ये सेट लेकर और एज ए लाइनर इसको ट्राई किया है करने को, और रिवर्स लाइनर मैंने ट्राई किया। तो करने के बाद मुझे क्या हो रहा था ना कि मुझे लग रहा था कि नहीं बहुत ही ज़्यादा मतलब थोड़ा फेड लग रहा था सेट जो है। तो मैंने क्या किया कि सेटिंग स्प्रे डाला फिर से उसी सेट पे और फिर लाइनर ड्रॉ किया। तो आप देख सकते हो कि थोड़ा सा डार्क हो गया और डार्क होने के बाद मुझे फिर अच्छा लग रहा था। और फिर उसी सेट को मैं अपने लोअर लैश लाइन पे भी लगा रही हूँ। तो ये स्टेप भी बहुत ही अच्छा लगता है। मीन मीन्स एक आ, मतलब गेम चेंज का काम करता है आपके मेकअप लुक में, आप करके देखना। मस्कारा के लिए मैंने लिया है लैक्मे का आइकॉनिक कर्लिंग मस्कारा और इससे अच्छा खासा मैं दो से तीन कोट अप्लाई कर ले रही हूँ। आप कोई सा भी मस्कारा यूज़ करो, बट हाँ मस्कारा भी आप करके देखो ना, आप कोई भी शेड नहीं लगाओ, कोई काजल नहीं लगाओ, लाइनर नहीं लगाओ, बस मस्कारा लगा लो and then you are good to go guys. आप कभी ट्राई करना, बहुत ही मतलब एक ये भी एक गेम चेंजिंग है मेकअप में, बहुत ही अच्छा रोल प्ले करता है मस्कारा लगा लेने के बाद तो ओ my God मतलब पूछो ही नहीं। ब्लश के लिए जैसा कि मैंने बताया कि मैंने लिक्विड ब्लश के ऊपर मैं पाउडर ब्लश लगाऊंगी, तो ये मैं यूज़ कर रही हूँ मिलानी का baked blusher in the shade Luminoso. काफ़ी अच्छा सा पीची कोरल सा शेड है और साथ ही साथ में ना इसमें एक सीन टाइप का है, तो एक हाईलाइटर का भी काम कर देता है, आपको अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और फिर मैंने वही लिक्विड ब्लश लिया है क्योंकि मैं आई शेडो से ना अपना लिपस्टिक का कलर मैच करना चाह रही थी, तो कोरल कोरल सा दोनों मैच कर रहा था। बट आजकल वो भी तो ट्रेंड में है ना कि आप ग्लॉसी लिप्स कितना अच्छा लगता है, तो मैंने ये मेबलिन का आ, ये लिपस्टिक यूज़ किया है in the shade I think Lippy है ये, बहुत ही खूबसूरत सा शेड है और मुझे बहुत ही अच्छा लगता है ये शेड। और इसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप होगा हमारा मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बनाने के लिए मेकअप सेटिंग स्प्रे। जो भी हमने मेकअप किया है वो हमारा प्लेस पे रहे, इंटैक्ट रहे। So yeah guys, this is the final finish look. बहुत ही ईजी पीजी सा लुक है और बहुत ही मीन्स आप देख सकते हो कितना क्लासी, कितना ट्रेंडी और जो भी आजकल ट्रेंड में है कि ग्लोई बेस होना चाहिए वैसा ही है। तो होप आप लोगों को पसंद है। See you guys in my next video.